हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है, इसके गुण लिखिए अथवा में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के पक्ष में तर्क समझाइए अथवा में वयस्क मताधिकार के प्रमुख गुण या महत्व बताइए और है वयस्क मताधिकार के पक्ष में चार तर्क दीजिए। तो चलिए इसको देख लेते हैं दोस्तों। इसका उत्तर है सबसे पहले, जब समस्त जब समस्त वयस्क नागरिकों को चाहे वे किसी भी जाति या वर्ग के हों मत देने का अधिकार हो तो उसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहते हैं। अब है सबसे जो है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के गुण पक्ष में प्रमुख तर्क या महत्व निम्न है। सबसे पहला जो है लोकतंत्र की आधारशिला। दोस्तों लोकतंत्रिकीय लोकतंत्रीय शासन में संप्रभुत्ता जनता के हाथों में है, हाथों में निहित है। शासन तथा विधानमंडलों के कार्यों का संबंध प्रत्येक नागरिक से होता है। अतएव प्रत्येक नागरिक को मतदान करने और शासन की नीतियों के निर्धारण में भाग लेने का अधिकार होता है। दूसरा है संपूर्ण जनता का वास्तविक प्रतिनिधित्व। दोस्तों मतदार के मतदान के द्वारा मत, मताधिकार के द्वारा शासन में जनता का वास्तविक प्रतिनिधित्व होता है, क्योंकि संपूर्ण जनता को प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए सभी वयस्क स्त्री व पुरुषों को मतदान करने का अधिकार प्राप्त होता है। और तीसरा है लोगों में राजनीतिक जागरण। वयस्क मताधिकार से लोगों में राजनीतिक जागृति उत्पन्न होती है और उन्हें राजनीतिक शिक्षा भी मिलती है। जिस व्यक्ति को मत डालने का अधिकार नहीं मिलता वह राजनीतिक कार्यों के प्रति उदासीन रहता है। और चौथा है स्वाभिमान की जागृति। निर्वाचन के समय विशिष्ट एवं धनवान व्यक्ति भी जब मतदाता के पास मत मांगने जाते हैं तो मतदाता में स्वाभिमान की भावना जागृत हो जाती है। और पांचवा है राष्ट्रीय शक्ति व एकता में वृद्धि। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार जनता में सार्वजनिक विषयों के प्रति रुचि उत्पन्न करके राष्ट्रीय शांति एकता में वृद्धि करता है, क्योंकि संपूर्ण संपूर्ण जनता अपने आप को राष्ट्र का अंग समझती है। और छठवां है, छठवां आखिरी अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा। इससे अल्पसंख्यकों के को विधानमंडलों में अपने अपने प्रतिनिधि भेजने का अवसर प्राप्त होता है, इसके जिसके आधार पर वे अपने हितों की रक्षा करते हैं। तो दोस्तों यार आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।